हेलो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online study by N K में। आज हम करने जा रहे हैं कक्षा तीन पहल हिंदी की कार्यपुस्तिका में कार्यपत्रक 41 से 46। उससे पहले अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। और अगर आप लाइक करेंगे तो हमें सपोर्ट मिलेगा और हम ऐसे ही आपके लिए नए नए वीडियो लेकर आते रहेंगे। तो चलो आइए देखते हैं कार्यपत्रक 41 में दक्षता है वर्ण अथवा चित्र को देखकर शब्दों का निर्माण कर पाना। पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए जाल में कुछ पक्षियों के नाम छिपे हैं, उन्हें ढूंढकर लिखिए। जैसे पहला यहाँ लिखा है कबूतर, ऐसे ही जैसे ये है कोयल, तो यहाँ लिख देंगे कोयल। अगला है जैसे तोता, यहाँ पर है कौवा, ये है जैसे मोर। अगला प्रश्न है दो का, नीचे दिए गए शब्द जाल से अर्थपूर्ण शब्दों को ढूंढकर नीचे बॉक्स में लिखिए। यानी इनमें से शब्द छांटने हैं और यहाँ नीचे लिखने हैं। जैसे ये लिखा झूला, देखो ये है झूला। अगला है छाता, नीचे लिख देंगे। आगे है जैसे मूली, ये है लीची, यहाँ है कलम, कलम, ये है गमला, फिर ये है लाठी, फिर आगे है यहाँ है जैसे छाई, छाई, और ये है बस, ये है बकरी, देखो ये हो गया झूला, ये छाता, ये गमला, यहाँ छाई, ये लाठी, ये मूली, यहाँ लीची, ये बकरी, ये बस और ये कलम। अगला कार्यपत्रक देखेंगे बयालीस का। बयालीस का कार्यपत्रक है वर्ण अथवा चित्र को देखकर नए शब्दों का निर्माण कर पाना। चित्र देखकर बॉक्स में उनके नाम लिखिए तथा उनके अंतिम वर्ण से नया शब्द लिखिए। जैसे यहाँ लिखा पहला गधा, और जो अंतिम वर्ण है धा, इससे धागा बना दिया। तो यहाँ पर ये फूल है या फिर ये गुलाब का फूल है, तो यहाँ ले लेंगे हम गुलाब। इस ब से बनाएंगे बकरी। आगे है मोर, र से बनाएंगे रस्सी। फिर है जग, तो ग से बनाएंगे गमला। आगे है हंस, इस स से बनाएंगे सड़क। फिर आगे है सांप, तो प से बनाएंगे पेट। अगला है कार्यपत्रक तियालीस का, दक्षता है नए नए शब्द लिख पाना। पहला प्रश्न है शब्द में ई की जगह आ मात्रा लगाकर नया शब्द बनाइए। जैसे इसमें ई की मात्रा सीला, तो ई की जो मात्रा है उसको हटाना है, आ की मात्रा लगानी है। जैसे यहाँ है पीला, तो ई की मात्रा को हटाएंगे पाला। यहाँ नीला है तो नाला, यहाँ छीला है तो छाला, लीला का लाला, जीता का जाता, ढीला का डाला और जीत का जात। अगला है दो का प्रश्न, ई की मात्रा लगाकर नए शब्द बनाइए। इसमें लगानी है जैसे पहाड़ का है तो पहाड़ी, नाला है तो नाली, पाप है तो पापी और बच्चा है तो बच्ची। अपना अपनी, साहस साहसी, फेंका फेंकी, पड़ा का पड़ी। अगला है तीसरा, मात्रा शब्द में उ की मात्रा लगाकर शब्द बनाइए, जैसे क का कुल, ख का खुर, र का रुक, स का सुन। इनके नीचे मात्रा लगती जाएगी, सन का सुन, खसी का खुशी, गण का गुण, पल का पुल और तम का तुम। अगला कार्यपत्रक करेंगे हम चौवालीस का। दक्षता है अपने आसपास के परिवेश के बारे में जानकर लिख पाना। पहला प्रश्न है, ये क्या है, रिक्त स्थानों में लिखिए। उदयपुर, जयपुर, जोधपुर, भरतपुर। तो ये क्या है, शहर हैं ये, तो यहाँ लिखेंगे शहर। अगला है स्वरूप सागर, फतेह सागर, उदय सागर, ये हैं झीलों के नाम और ऊपर वाले शहरों के नाम। अगला है भालू, शेर, चीता, हिरण, ये हैं जंगली जानवर, जंगली जानवरों के नाम। आगे है हवाई जहाज, बस, रेल, ये हैं यातायात के साधन। अगला है दो का लिखिए एक गांव का नाम, तो गांव का नाम लिख दिया यहाँ जयसिंहपुरा। एक शहर का नाम, तो शहर का नाम हम लिखेंगे जैसे भरतपुर। एक झील का नाम, तो जैसे उड़ीसा में है चिल्का झील, तो झील का नाम लिख दिया चिल्का झील। आगे है एक नदी का नाम, तो नदी का नाम है जैसे चंबल। ऋतु का नाम, तो ऋतु सर्द ऋतु या शीत ऋतु। अगला एक फूल का नाम गुलाब। एक रंग का नाम पीला। अगला है तीसरा प्रश्न, फतेह सागर के बीच नेहरू उद्यान बना हुआ है, लोग वहां नाव में बैठकर जाते हैं। निम्नांकित जगहों पर आप कैसे जाते हैं, खाली जगह में लिखिए। अपने स्कूल से घर, तो स्कूल से घर कैसे जाते हैं, जैसे कोई बस से जाता है, कोई पैदल जाता है, तो हम जैसे पैदल, घर से खेत पैदल। अपने घर से नानी के घर, तो नानी के घर या तो बस से जाते हैं या कार से जाते हैं। अगला है अपने घर से बाजार, तो जैसे कोई साइकिल से जाता है, कोई बस से जाता है, कोई कार से जाता है, तो अपने हिसाब से लिख लेंगे। अगला है कार्यपत्रक 45, दक्षता है नए नए शब्द लिख पाना। पहला प्रश्न है, अपने घर वालों को उनके पसंदीदा खेल व बचपन के दोस्तों के नाम पूछकर लिखिए। तो यहाँ लिख रखा इनसे पूछिए बचपन के दोस्त का नाम और यहाँ पसंद का खेल। जैसे माँ है तो माँ के बचपन का दोस्त जैसे शारदा, पसंद का खेल कबड्डी। आप अपनी माँ से पूछ के लिखिएगा। पिताजी के दोस्त का नाम जैसे कपिल, पसंद का खेल क्रिकेट। दादाजी, दादाजी के दोस्त का नाम तो जैसे मैंने लिखा रामलाल। यहाँ पर पसंद का खेल जैसे क्रिकेट, पूछ के लिखना आपको। चाचा जी या चाची जी के बचपन के दोस्त का नाम, तो चाचा जी के दोस्त जैसे सुरेश, और अगर चाची जी का लिखेंगे तो जैसे सीमा। इनके बचपन का दोस्त का क्रिकेट और जैसे सीमा के खो खो। भाई या बहन, तो भाई का लिखेंगे जैसे भाई के दोस्त का नाम तो विनय, और बहन की दोस्त का नाम जैसे अनीता। तो विनय का पसंद का खेल जैसे क्रिकेट और अनीता के पसंद का खेल कबड्डी। अगला दो का विद्यालय शब्द सुनकर हमारे मन में जो जो बातें आती हैं उन्हें लिखिए। तो विद्यालय का शब्द सुन के आपके मन में जो बातें आती हैं वो आपको यहाँ लिखनी है। जैसे विद्यालय में सबसे पहले प्रार्थना होगी, विद्यालय में नए नए दोस्त मिलेंगे, विद्यालय में पढ़ाई होगी अध्यापक द्वारा, अध्यापक या अध्यापिका पढ़ाया जाएगा, विद्यालय में बहुत मज़े आएंगे। अगला है तीसरा च ल, दोनों वर्ण मिलकर चल शब्द बनता है। हम चल, च, ला और ओ की मात्राओं से, यानी ए, आ और ओ की मात्राओं से नए नए शब्द बनाने हैं। तो ए की मात्रा के शब्द बनाएंगे पहले, जैसे जल, चल, पल। आ की मात्रा के बनाएंगे तो ताला, काला, राजा। अगला है ओ की मात्रा के, तो जैसे तोला, गोल, आओ। अगला कार्यपत्रक करेंगे हम 46 का। दक्षता है गद्यांश अथवा पद्यांश को पढ़कर उत्तर दे पाना। तो देखो सबसे पहले नीचे दी गई कविता को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। लाल लाल से गोल टमाटर, खाकर हो गए गाल टमाटर, खून बढ़ाता लाल टमाटर, फुर्ती लाता लाल टमाटर। इसमें पहला प्रश्न है, ऊपर दी गई कविता में टमाटर शब्द कितनी बार आया है? तो देखो टमाटर शब्द 1, 2, 3 और 4, तो क्या लिखेंगे? 4 बार। अगला है कविता में आए हुए शब्द फुर्ती का क्या अर्थ है? फुर्ती यानी तेजी। अगला है 2 का प्रश्न, नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़कर खाली स्थान को भरिए। पेड़ धरती पर हमारे सबसे अच्छे दोस्त हैं, इनके बिना हम जी नहीं सकते। हम पेड़ों को थोड़ी सी जगह और थोड़ा सा पानी देते हैं, इसके बदले में वे हमें जीवन के साथ साथ और भी बहुत कुछ देते हैं। पेड़ों से हमें साफ और शुद्ध हवा मिलती है। पेड़ हमें भोजन देते हैं। हमारा कर्तव्य है कि हम पेड़ उगाएं और उनकी रक्षा करें। अब पहला इसमें पेड़ धरती पर हमारे सबसे अच्छे दोस्त हैं। दूसरा, पेड़ हमें क्या देते हैं? हमें भोजन देते हैं। हमारा कर्तव्य है कि हम पेड़ों की रक्षा करें, पेड़ों की रक्षा करें। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।